लगन चोत्री है जो कि भगवान स्रीकरसिंजी और राधारानी जी की जो लगन हुई थी वो इसी चोत्री पर बैठके हुई थी काफी प्राचीन है लगबग आज से मंशा देवी का मंदर है जो कि साके संकेत गाउ है बरसाने से थोड़ी दूर परता है वही पे और फिलहाल यह बंदरों की वज़े से थोड़ा बंद कर दिया गया है नहीं आपको दिखाई दे रहा होगा पूरा के पूरा एक गेट रूमा बना हुआ है यही रासमंडल है जहां पर रास रचाय करते थे वगवान स्रीकरसिंजी तो नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में आज मैं आपको लेकर आचुका हूँ संकेत गाउं जो की बरसाने से थोड़ी दूर पड़ता है और इस गाउं में एक बहुत ही अच्छी जगा है देखनेयों के जगा है उसको मैं आपको दिखाऊंगा यहां पे इस पर लए दिखाने में पसटे इस जगह कानाम संकेत गाउं है और यहां पर एक रासमंडल भी और अएक महाप्रभुजी की बैठक भी है उनकी película को दर्शन कराऊंगा तो बने गए मिरसाथ वीडियो में तो दोस्तों, अम मैं आपको यहां का एक चारो तरफ का व्यू दिखाना चाहूँगा, यहां का जो मंदर प्रांगन है, बहुत ही सुन्दर है, और बहुत ही सोबामान है, आप लोग देख सकते हो वीडियो में, यह बीच में आपका एक रास्ता है, और इधर और अधर दोनो प्रांगे, बने रहे हैं मेरे साथ वीडियो में, और यहां पर थोड़ा बंदरों का प्रकोप ज्यादा ही है, तो जो महत्मा जी है, उन्होंने हमें कहा है, कि थोड़ा साफधान रहना, फॉन वगेरा छीन के ले जाते हैं, और उसके बाद आपको सामने दिखाई दे रहा होगा, यही है रासमंडल जिसका मैं आपको बता रहा था, और उससे पहले आप यहां की जो भव्यता है, उसका थोड़ा नजारा लीजिए, और यह एक बर्गत का पेड़ है, काफी प्राचीन है, और कई वीडियो में मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, बहुत ही सुन है, और यहां पे कई चीजे हैं, उनके भी मैं आपको दर्सन कराऊँगा, जैसा कि यहां के जो स्री महन जी है, उन्होंने हमें बताया, यहां पे एक जूला भी है, जो वर्जन आप जी थे, भगवान स्री कृसिन जी के पर पोत्र, उन्होंने बर्वाया था, उससे पहले आप यहां का अवलोकन कीजिए, क्योंकि यहां के जो सजावट है, वो एकदम मन को भाने वाली है, और देखने से ही लग रहा है कि बहुत बहतरीन जगा है, और यहां पे बैठने के जगा जगा पर ऐसे वो बनाए गए हैं, जो पत्थर के कटाई करके और बहुत ही सकते हूं, इसका एक बार मैं आपको चारो तरफ से व्यू देना चाहूंगा, क्योंकि ऐसी चीजे बहुत रेर मिलती हैं देखने को, तो दोस्तों उसी के साथ यहां पर गाओं के दो बच्चे हैं, तो इन से बोलते हैं, बच्चो रादे, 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 और उसके बाद मैं आपको यहां पर दिखाना चाहूंगा, एक लगन चोत्री है, जो कि भगवान स्री किरसिंजी और रादा रानी जी की जो लगन हुई थी, वो इसी चोत्री पर बैठके हुई थी, काफी प्राचीन है, लगबग, आज से साड़े पांच जार साल से भी ज्यादा परानी है, आप लोग इस चीज का आवलोकन कर पा रहे होगे, क्योंकि जो पत्थर है, वो प्राचीन है, बाकि ये, जो प्लर्स इसमें लगाए गए है, ये थोड़ा उचा करके, बनाया गया है, ये नया है, बट ये पत्थर बिलक कर पा रहे होगे, मेरे वीडियो के माध्यम से, लगन चौतरी जो ला उसके लिए बैठने का जो स्थान होता है, उसको बोलते हैं, लगन चौतरी, पुराने जमयने की है, बिलकुल आप लोग इसकी जो ये नकासी है, इसको बारिकी से आप लोग देख सकते हो, बहुत ही प प्राचीन है, काफी पता तो नहीं है कितना पुराना है, बट काफी प्राचीन है, आप लोगों को दर्सन कराते हैं अंदर जाके, यही सामने आपको दिखाई दे रहा है, यही है मन्शा देवी का मंदर, थोड़ा काफी नीचा हो गया है, क्योंकि जो समय के साथ साथ और अगय का जो भर्त है, वो करवा दिया गया, बट यह अभी रह गई है, सबसे पहले घंटी बजाते हैं और आपको दिखाते हैं मन्शा देवी, आप लोग दर्सन कीजिए, मन्शा देवी का मंदर है, जो कि साके, संकेत गाउ है, बर्साने से थोड़ी दूर परता है, वही पर एक रास्ता जाता है, उस पर बोर्ड लगा हुआ है बाहर, रादा संकेत विहारी, ऐसा कुछ करके मंदर है, तो दोस्तों यह जो इसका परिक्रमा मार गए, उसका मैंने आपको अवलोकन कराया, और इसके बाद चलते हैं बाहर, और आपको बाहर इसका जो वज्जर ना तो दोस्तों सामने आपको दिखाई दे रहा होगा, यही है भाई जूला जिसको बताया था, वज्जनाव जी का जूला उन्होंने बनभाया था, और फिलहाल यह बंदरों की बज़ए से थोड़ा बंद करदिया गया है, नहीं, आपको दिखाई दे रहा होगा, पूरा के एक गेट रुमा वना हुआ है तो दोस्तों थोड़ी बारिस आने लगी है एक बार में यहां से आपको यहां का चारो तरफ का व्यूद दिखाएना चाहूंगा आप लोग देख सकते हो सामने जो आपको दिखाई दे रहा है यही रासमंडल है जहां पर रास रचाय करते थे भगवान श्रीकरतिन जी और उसके बाद आपको इधर साइड का जो व्यू है यहीं से देना चांगा क्योंकि बारिस के कारण पॉसिवल नहीं है कि आपको वहां नजदीक से अवलोकन करा दू मैं तो आपको सामने दिखाई दे रहा है यह एक बरका पेड़ है और वही मैं अधर की जो सजावट है और जो इसका अंदर से अवलोकन है और जो इसका भव्यदर्थन है वो बहुत ही बहतरीन है आप लोग वीडियो के मद्यम से थोड़ा तो समझी पाए होंगे बट उससे भी जादा अगर आपको इसकी जो असली जो ब्यूटी है वो देखनी है और भव्यता है वो देखनी है तो आपको आना पड़ेगा संकेत गाओं और संकेत गाओं में ये मंदर है स्री रादा संकेत विहार तो दोस्तों जैसा कि आपने पूरा के पूरा जो मंदर है उसका अवलोकन किया मेरी वीडियो के माज्यम से और पूरा मंदर था उसके बारे मे भी आपको दिखाया और बताया तो दोस्तों ये जो पूरा के पूरा मंदर है ये है आपका संकेत गाओं में और संकेत गाओं पड़ता है जो आपका बर्साना है उससे गोबरधन वाले रोड पे जब आप आओगे तो लगबग 3-4 किलोमीटर इधर साइड में पड़ता है आ इन्यवाद रादे रादे